हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ एक ऐसी बर्फ़ी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसके लिए हमें गैस जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही हमें इसके लिए किसी घी की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए एक मिक्सर जार में तीन कप भुना हुआ चना ऐड करेंगे। चना बिना छिलके वाला लेंगे। ये भुने हुए चने की दाल है। ये आपको बिल्कुल आसानी से मार्केट में मिल जाएगी। अब इसमें एक कप चीनी ऐड कर देंगे। आप चीनी की जगह गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। छः से सात इलायची ऐड कर देंगे। अब इसे पीस कर इसका पाउडर तैयार कर लेना है। इस तरीके का पाउडर तैयार कर लेंगे। इसे एक बार ऐसे चेक कर लेंगे। बिल्कुल चिकना पाउडर चाहिए होगा। अब इसे एक बड़े बर्तन में डाल देंगे। साथ ही इसमें आधा कप मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएँ तो आधा कप ताज़ा मलाई अच्छी तरीके से फेंट लेंगे, फिर इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसमें हम ताज़ी मलाई का इस्तेमाल करेंगे। ये वो मलाई है जो दूध के ऊपर दूध गर्म करने के बाद में आती है। पहले आधा कप मलाई ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। जिस तरीके से हम आटे का डो लगाते हैं, उसी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए तो आधा कप मलाई और लेंगे और उसे भी फेंट कर इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसके लिए हमें टोटल एक कप ताज़ी मलाई चाहिए होगी। अगर मलाई ना हो तो इसकी जगह आप दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मलाई से इसका जो टेस्ट होता है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इसे हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसे इस तरीके से कर देना है कि जब इसे इसका डो, जब मिक्सचर को हाथ में लेंगे तो इस तरीके से वो बंधने लग जाए। सारा मिक्सचर अच्छी तरीके से जब तैयार हो जाएगा तो एक बर्फ़ी ट्रे लेंगे और इसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और ये सारे ही मिक्सचर को उसके अंदर डाल देना है और उसे अच्छी तरीके से मिक्सचर को फैला लेंगे ट्रे के ऊपर। अब इसे ऊपर से अच्छी तरीके से प्रेस करते हुए इसे सेट करेंगे।
इसके सारे कॉर्नर्स को इस तरीके से उंगलियों से प्रेस करेंगे ताकि ये कॉर्नर भी अच्छी तरीके से सेट हो जाए। अब इसके ऊपर ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे। मैंने इसके ऊपर पिस्ते और बादाम की कतरन डाली है, आप अपनी मनपसंद के ड्राई फ्रूट इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे भी प्रेस कर लेंगे जिससे कि ये भी अच्छी तरीके से सेट हो जाए। अब इसे आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। आधे घंटे के बाद ये अच्छी तरीके से सेट हो गया है। अब इसमें से अपनी मनपसंद के साइज़ के पीसेस कट कर लेंगे। इसी तरीके से सारे पीसेस कट लेंगे, कट कर लेंगे, बड़े या छोटे, जैसे आपको पीसेस पसंद हो आप कट कर लें। अब इन सारे पीसेस को बाहर निकाल लेंगे और इसे एक प्लेट में लगा लेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ही आसानी से बाहर निकल जाते हैं। ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी बर्फ़ी बनके तैयार हो जाती है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। मैं एक बर्फ़ी चेक कराती हूँ, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। Thank you.